नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब। यहाँ पर हम इस वीडियो के दौरान बात करने वाले हैं ऑफिशियल pixel experience का जो android twelve का जो बिल्ड है उसे Redmi Note ten Pro device के ऊपर किस तरह से इंस्टॉल करते हैं। Step by step Redmi Note ten Pro device के ऊपर pixel experience का जो ऑफिशियल android twelve dot one का जो लेटेस्ट अपडेट है उसे किस तरह से इंस्टॉल करते हैं उसके बारे में ये वीडियो है। एंड यहाँ पर ये जो मेथड, इस मेथड के साथ आप कोई भी कस्टम रोम को इंस्टॉल कर सकते हो Redmi Note ten Pro, Redmi Note ten Pro Max device के ऊपर। तो वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ पर ये जो बिल्ड है दोस्तों ऑफिशियल बिल्ड है, लेटेस्ट फिफ्थ ऑफ अगस्त का जो सिक्योरिटी पैच अपडेट है ऐड किया गया है। एंड्रॉइड वर्जन की अगर बात करें android twelve के साथ ये जो बिल्ड है अवेलेबल है। एंड यहाँ पर हमने Redmi Note ten Pro device के ऊपर pixel experience का जो प्लस एडिशन है इंस्टॉल किया है। सबसे पहले यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pixel experience custom ROM का डाउनलोड लिंक देने को मिल जाएगा, वहां पर जाके Redmi Note ten Pro, Redmi Note ten Pro Max device के ऊपर pixel experience और pixel experience प्लस एडिशन को डाउनलोड कर सकते हो। कोई भी कस्टम रोम को इंस्टॉल करने से पहले आपके डिवाइस के ऊपर जो भी इंपॉर्टेंट डेटा है, आपके डिवाइस के ऊपर जो भी इंपॉर्टेंट फाइल है उसका जो है बैकअप क्रिएट करना काफी जरूरी है। यहाँ पर कस्टम रोम को इंस्टॉल करने से पहले आपके डिवाइस के ऊपर जो है बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए, प्लस यहाँ पर जो है कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होना चाहिए। अगर आप नहीं जानते हो Redmi Note ten Pro device के ऊपर किस तरह से बूट लोडर को अनलॉक करते, किस तरह से कस्टम रिकवरी को इंस्टॉल करते, तो इसके बारे में हमने ऑलरेडी जो इंस्टॉलेशन वीडियो है अपलोड किया है। आप simply Redmi Note ten Pro का जो प्लेलिस्ट है वहां पर जाके चेकआउट करके देख सकते हो। यहाँ पर सिंपली कस्टम रिकवरी को बूट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर जो फोन को ऑफ करना होगा। फोन को ऑफ करने के बाद सिंपली यहाँ पर power button and volume up button को एक साथ लॉन्ग प्रेस करना होगा। उसके बाद आपका जो डिवाइस है कस्टम रिकवरी के साथ बूट हो जाएगा। यहाँ पर सिंपली कस्टम रिकवरी को बूट करते हैं। यहाँ पर पिक्सल प्लस यहाँ पर pixel experience plus build के साथ यहाँ पर एडवांस रिबूट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। कुछ इस तरह से आप पावर मेन्यू से रिकवरी को बूट कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पर जो pixel experience ROM को इंस्टॉल करने के लिए पर जो कस्टम रिकवरी को बूट करना होगा। कस्टम रिकवरी को बूट करने के लिए power button and volume up button के साथ आप कस्टम रिकवरी को बूट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं ऑरेंज फॉक्स रिकवरी को। अगर आप चाहो तो पर T W R P recovery के साथ भी इस रोम को फ्लैश कर सकते हो। सबसे पहले पर जो कस्टम रिकवरी बूट होने के बाद यहाँ पर सिंपली बैकअप में जाना होगा। बैकअप में जाने के बाद यहाँ पर जो है करंट रोम का बैकअप क्रिएट करना होगा। यहाँ पर बैकअप क्रिएट करना काफी जरूरी है, बाद में आप चाहो तो रिस्टोर भी कर सकते हो। सिंपली यहाँ पर बैकअप में जाके करंट रोम का बैकअप क्रिएट करो। बैकअप क्रिएट करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है बैक आके यहाँ पर वाइप में जाना होगा। वाइप में जाने के बाद डाल्विक डेटा कैशे, ये जो तीन ऑप्शन है सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज और जो बाकी ऑप्शन सेलेक्ट मत करना, सिंपली पर जो है डाल्विक डेटा कैश ये तीन ऑप्शन को सिलेक्ट करके स्वाइप करके वाइप कर देना होगा। पर जो है इंटरनल स्टोरेज को सिलेक्ट मत करना। तो पर डाल्विक डेटा कैश ये तीन ऑप्शन को वाइप करने में कुछ ही सेकंड टाइम लगता है। वाइप करने के बाद सिंपली बैक आके पर इंस्टॉल में जाना होगा। इंस्टॉल में जाने के बाद जिस भी फोल्डर के ऊपर अपनी इस रोम को डाउनलोड किया है उस फोल्डर में जाके रोम को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर हमने जो है रोम को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है स्वाइप करके इंस्टॉल कर देना होगा। यहाँ पर pixel experience custom ROM के साथ जो by default G apps available है, आपको अलग से जी एप्स को फ्लैश नहीं करना होगा, अलग से प्ले स्टोर को इंस्टॉल नहीं करना होगा। इस रोम के साथ जो by default G apps available है। तो यहाँ पर रोम फ्लैश होने में लगभग फाइव मिनट के आसपास टाइम लगेगा। रोम फ्लैश होने के बाद सिंपली बैक आके यहाँ पर वाइप में जाके फॉर्मेट डेटा में जाके येस टाइप करना होगा। यहाँ पर जो है फॉर्मेट डेटा करने से इंटरनल स्टोरेज जो है डिलीट हो जाएगा। तो सिंपली फॉर्मेट डेटा करने के बाद बैक आके यहाँ पर रिबूट टू सिस्टम का जो ऑप्शन है इसमें टैप करना होगा। यहाँ पर जो फास्ट बूट होने वाला है, फास्ट बूट में लगभग फाइव मिनट के आसपास टाइम लगेगा। उसके बाद आपको रोम को सिंपली सेटअप करना होगा। कुछ इस मेथड के साथ आप जो है pixel experience custom ROM को फ्लैश कर सकते हो Redmi Note ten Pro device को। एक्चुअली इस मेथड के साथ आप कोई भी कस्टम रोम को फ्लैश कर पाओगे Redmi Note ten Pro, Redmi Note ten Pro Max device के ऊपर। काफी बढ़िया बात है। अगर बात करें पर pixel experience custom ROM के साथ जो क्या क्या फीचर्स को ऐड किया गया है, सबसे पहले पर जो लेटेस्ट अगस्त का जो सिक्योरिटी पैच अपडेट है ऐड किया गया है। प्लस पर जो है मॉर्निंग बूट एनिमेशन को यहाँ पर जो है ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर जो है कुछ कुछ बग को फिक्स किया गया है इस बिल्ड के साथ। हमने यहाँ पर pixel experience प्लस एडिशन को इंस्टॉल किया है, पर प्लस एडिशन के साथ जो कुछ कुछ फीचर्स एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा जो कि नॉर्मल जो pixel experience का जो बिल्ड है उसके साथ अवेलेबल नहीं है। पर सिस्टम अपडेट को इंस्टॉल करने का ऑप्शन है, पर ओटी अपडेट को इंस्टॉल करने के लिए ये जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। पर सिंपली आप ओटी अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो। सर्च बार की अगर बात करें पर सर्च बार के साथ जो पर नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर का ऑप्शन है। सिस्टम आइकन के ऊपर जो है अगर सर्च बार के ऊपर कौन कौन सा आइकन को दिखाना चाहते हो उसके लिए जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर डबल टैप टू स्लिप का ऑप्शन है, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली सर्च बार में डबल टैप करते ही डिस्प्ले जो है ऑफ हो जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर बैटरी स्टाइल का जो ऑप्शन है, बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन है, ब्राइटनेस स्लाइडर का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर ब्राइटनेस कंट्रोल का ऑप्शन है, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली आप जो है सर्च बार के साथ ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो, इसे भी ऐड किया गया है। एंड यहाँ पर quick settings quick pull down का ऑप्शन है, पर ऑटो ब्राइटनेस का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर क्विक सेटिंग्स पैनल के ऊपर जो ऑटो ब्राइटनेस का जो आइकन है उसे डिसेबल करने के लिए जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। कुछ इस तरह से जो ऑप्शन से काम करते काफी बढ़िया बात है। ये सभी ऑप्शन अवेलेबल है। नेक्स्ट अगर बात करें बटन्स के बारे में, बटन्स के ऊपर जो है सिस्टम नेविगेशन के ऊपर two button navigation, three button navigation, gestures navigation का ऑप्शन है। यहाँ पर press and hold power button to enable assistant का ऑप्शन है। पर एडवांस रिबूट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। सिंपली यहाँ पर पावर मेनू से रिकवरी बूटलोडर प्लस पर जो है सिस्टम you आई को रिबूट करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर एडवांस रिबूट का ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर सिंपली पावर बटन के साथ कॉल को बंद कर सकते हो। पर जो है फ्लैश लाइट को एनेबल करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। एक बार लॉन्ग प्रेस फॉर टॉर्च का ऑप्शन, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके आप जो है पर फ्लैश लाइट को एनेबल कर सकते हो, इसे भी ऐड किया गया है। पर वॉल्यूम पैनल के साथ पर वॉल्यूम बटन के साथ डिवाइस को वेकअप कर सकते हो, कॉल का आंसर कर सकते हो। प्लेबैक कंट्रोल का ऑप्शन है, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली आप जो है वॉल्यूम बटन को लॉन्ग प्रेस करके आप जो है पर गाना को स्किप कर सकते हो। यहाँ पर ऐसे ऑप्शन को ऐड किया गया है। गेस्चर्स की अगर बात करें पर जो क्विक टैप का ऑप्शन है, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद आप सिंपली स्क्रीनशॉट को क्लिक कर सकते हो। पर सी रिसेंट ऐप का ऑप्शन है, शो नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, या पर सिंपली क्विक टैप के साथ आप जो है एक बार स्क्रीनशॉट को क्लिक कर सकते हो। सिंपली इस ऑप्शन को हमने यहाँ पर शो नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन है सिलेक्ट किया है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर क्विक टैप करके आप जो है नोटिफिकेशन पैनल ओपन हो जाएगा। पर क्विकली ओपन कैमरा का ऑप्शन, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद पावर बटन को यहाँ पर जो है डबल बार प्रेस करके आप जो है कैमरा एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। पर सिस्टम नेविगेशन के ऊपर टू बटन नेविगेशन का ऑप्शन है, पर वन हंड्रेड मोड का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर वन हंड्रेड मोड का जो ऑप्शन है इसे एनेबल करने के बाद नेविगेशन बार में स्वाइप डाउन करके आप जो है वन हंड्रेड मोड को एनेबल कर सकते हो। सिंपली कुछ इस तरह से वन हंड्रेड मोड का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। पर शो नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, वन हंड्रेड मोड का जो शॉर्टकट है ऐड किया गया है। पर press and hold power button का ऑप्शन है, पर स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर लाइव ट्रांसलेट का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। Pixel six, Pixel six Pro device के पर लाइव ट्रांसलेट का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। पर लोकेशन का जो ऑप्शन से काम करता है। android twelve के साथ प्राइवेसी को इंप्रूव किया गया है। पर कैमरा एक्सेस, माइक्रोफोन एक्सेस का ऑप्शन है, प्राइवेसी डैशबोर्ड को ऐड किया गया है। यहाँ पर आप देख पाओगे कौन कौन से एप्लीकेशन जो है लोकेशन, कैमरा, माइक्रोफोन का एक्सेस पूछ रहा था, इसे भी ऐड किया गया है। पर एक्सेसिबिलिटी सीरीज के ऊपर जो है एक्स्ट्रा डिम का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस के ऊपर जो है एक्स्ट्रा डिम का ऑप्शन है, डार्क मोड का ऑप्शन है, वाइब्रेशन हैप्टिक का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, लाइव कैप्शन का ऑप्शन है, यहाँ पर साउंड एम्पलीफायर, साउंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, ऑडियो एडजस्टमेंट का ऑप्शन इसे भी ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर जो है वॉलपेपर कलर, बेसिक कलर का ऑप्शन है, पर डार्क मोड का ऑप्शन है एंड ऐसे ऑप्शन को ऐड किया गया है। ऐप ग्रिड का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। प्लस यहाँ पर जो है डिस्प्ले के ऊपर ऐसे भी ऑप्शन को ऐड किया गया है। यहाँ पर मैक्सिमम ब्राइटनेस यानी पर लो ब्राइटनेस के साथ कोई भी इशू नहीं है। पर ऑटो ब्राइटनेस का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर लॉक स्क्रीन के ऊपर जो है ऐसे भी ऑप्शन है। यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। पर Redmi Note ten Pro device के साथ जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। कुछ इस तरह से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो ऑप्शन से काम करते हैं। पर बैटरी परसेंटेज का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है, काफी बढ़िया बात है। ये सभी ऑप्शन अवेलेबल है।
ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऊपर। यहाँ पर डार्क मोड का ऑप्शन है, पर नाइट लाइट का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। Redmi Note ten Pro device के साथ नाइट लाइट का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है। फिर लाइव डिस्प्ले का ऑप्शन है, यहाँ पर double tap to wake up का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। तो इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सिंपली यहाँ पर जो है डबल टैप करके डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो, इसे भी ऐड किया गया है। पर टैप टू स्लीप का ऑप्शन, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद सर्च बार में डबल टैप करते डिस्प्ले जो है ऑफ हो जाएगा। प्लस यहाँ पर जो है वेकअप ऑन प्लग का ऑप्शन, इस ऑप्शन को एनेबल करने के बाद जब भी आपका जो डिवाइस आप चार्जिंग के साथ कनेक्ट करोगे, डिस्कनेक्ट करोगे, ऑटोमेटिकली डिस्प्ले जो है ऑन हो जाएगा, इसे भी ऐड किया गया है। पर साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर जो है इंक्रीज रिंग वॉल्यूम का ऑप्शन है। SIM one and SIM two के लिए अलग अलग रिंगटोन को सेट कर सकते हो। पर लाइव कैप्शन का ऑप्शन है ऐड किया गया है। एडेप्टिव साउंड का ऑप्शन इसे भी ऐड किया गया है। यहाँ पर इस बिल्ड के साथ जो टच वाइब्रेशन का जो ऑप्शन है उसे डिसेबल करने का ऑप्शन है, टच साउंड को डिसेबल करने का ऑप्शन है, चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन का जो ऑप्शन है उसे भी डिसेबल करने का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। प्लस यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉकिंग जो साउंड है उसे भी डिसेबल करने का ऑप्शन है। अगर बात करें पर बैटरी बैकअप के बारे में, पर जो है एडेप्टिव बैटरी का जो ऑप्शन है ऐड किया गया है। पर थर्मल प्रोफाइल का ऑप्शन है। एंड यहाँ पर जो बैटरी बैकअप है लगभग यहाँ पर जो सिक्स आवर के आसपास जो पर बैटरी बैकअप देने को मिल जाएगा। ओवरऑल जो बैटरी बैकअप है बढ़िया है, डिपेंड करता है कौन कौन से एप्लीकेशन यूज करते हो, पर बैटरी बैकअप जो है ओवरऑल बढ़िया है। नोटिफिकेशन के ऊपर जो एनहांस नोटिफिकेशन का option, notification dot on app icon का जो ऑप्शन है इसे भी ऐड किया गया है। पर wifi, Bluetooth, hotspot, mobile data, location का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। पर डार्क मोड काम करते हैं, नाइट लाइट काम करते हैं, पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का जो ऑप्शन से काम कर जाएगा, एक्स्ट्रा डिम का जो ऑप्शन से काम करेगा, ऑलमोस्ट सभी जो ऑप्शन से काम कर जाएगा। android twelve के साथ जो है काफी स्टेबल बिल्ड यहाँ पर देने को मिलता है Redmi Note ten Pro device के ऊपर। कुछ इस तरह से आप जो है Redmi Note ten Pro device के ऊपर जो है pixel experience का जो ऑफिशियल android twelve dot one का जो बिल्ड है सब इंस्टॉल कर सकते हो। एनीवे वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाला आइकन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस रोम का डाउनलोड लिंक देने को मिल जाएगा, वहां पर जाके इस रोम को डाउनलोड कर सकते हो। And Redmi Note ten Pro का जो प्लेलिस्ट है वहां पर जाके अलग अलग कस्टम रोम का जो वीडियो है उसे भी आप चेकआउट करके देखो। Thank you for watching this video, have a nice day, bye bye.